अच्छा तो आपको ऐसे कितने ऐसे लोग हैं जो अपना बिजनस शुरू करना चाहते हैं और आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो यह सोच के बिजनस नहीं शुरू कर पा कि कहीं लॉस हो गया तो क्या करेंगे क्योंकि जादातर बिजनस में क्या होता है कि आप बिजनस शुरू तो कर लेते हैं लेकिन शुरुवात में आपको उसका भुक्तान करना पड़ता है मतलब प्रॉफिट आपको कम होता है शुरुवात में कहीं न कहीं आपको पैसा लगा इतना तो है नहीं मतलब खाएंगे क्या और निचोड़ेंगे क्या तो ऐसे में कई ऐसी अब सरकार की तरफ से ऐसे जॉब्स में बोलूंगी ऐसे जॉब्स हैं ऐसे बिसनस हैं जिनके जरीए आप पहले दिन से ही कमाई करना शुरू कर सकते हैं हैरानी हो रही है ना जब मुझ नुकसान उठाए अपना एक बिजने शिरू कर सकते हैं और इसके लिए आपको डाक विभाग से जुड़ना है अब आप सोच रहे होंगे कि बही डाक विभाग से जुड़ने की क्या जरूरत है आजकल तो चिठियों का भी फैशन नहीं है आजकल तो इमेल के जरीए बात ह होती है इस तरह से यूट्यूब के जरीए बात होती है तो डाग में भाग से क्यों जुड़ेंगे तो इसके बारे में हम आपको डीटेल में बताएंगे पहले आप मेरे से आत्म खातिव हो जाएए मैं हूं आपके साथ तमन्ना आप देख रहे हैं हमारा ओके क्रेडिट च चीज की भरपाई किये पहले दिन आपका बजनस चमक उठेगा भारती डाग विभाग ने हाल ही में अपनी फ्रेंचाइजी देने से जुड़ा एक नोटिफिकेशन जारी किया है इस जारी किये नोटिफिकेशन के मताबिक कोई भी भारती इंडियन पोस्ट आफिस की फ्र चित्र में ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ आपको कुछ चीजें फॉलो करनी है इसका पूरा प्रॉसेस क्या है किस तरह से आपको यह फ्रेंचाइजी मिल सकती है वह हम आपको बता देते हैं हाला कि सेलेक्शन प्रॉसेस के तहत सेलेक्टिड एप्लिकेंट्स को ही ऑफिस की फ्रेंचाइजी दी जाएगी और यह सिलेक्शन फ्रेंचाइजी देने से जुड़े हुए नेमों और योगिता के आधार पर किया जाएगा फ्रेंचाइजी टाइपस डाग विभाग दवारा हर शहर में डाग सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए दो तरह के फ्रेंचाइजी दी जा रही है जिनमें से एक फ्रेंचाइजी काउंटर सर्विस से जुड़ी है जिसे आउटलेट फ्रेंचाइजी भी कहते हैं और दूसरी पोस्टल एजेंट से जुड़ी है इन दोनों प्रकार की फ्रेंचाइजी को लेने के लिए डाग विभाग द्वारा अलगलग नियम और क्वालिफिकेशन निर्धारित की गई है डाग विभाग फ्रेंचाइजी आउटलेट काउंटर सर्विस से जुड़ी फ्रेंचाइजी उन्हीं को दी जाएगी जिन राज्यों में डाग विभाग द्वारा डाग सेवाएं उपलाब्ग नहीं कराई जा सकती दरसल भारत में ऐसे कई शहर और इलाके हैं जहां पर डाग घर नहीं है और इनी इलाकों में फ्रेंचाइजी के जर्ये डाग घर की आउटलेट खोलने का प्लान भारती डाग विभाग द्वारा बनाया गया है ताकि इने इलागों में डाग विभाग की काउंटर सर्विस खोलने से यहां के लोगों को भी डागर की सुविता मिल जाए अब आउटलेट फ्रेंचाइजी की विशेशताओं पर भी नजर डाल लीचे डाग विभाग के तहट दी जाने वाली फ्रेंचाइजी में केवल काउंटर सेवाई हु पलब्त करवाई जाएगी जबकि वितरन और संचरन की जम्मेदारी पूस्ट विभाग के माध्यम से जारी रहेगी इस franchisee का model के वर शेहर के तेजी से विकाशिर क्षित्रों में जैसे की महानगरों और उनके आसपास के कस्पों में लागू किया जाएगा लेकिन आप इस गलत हैमे में बिल्कुल मत रहिएगा कि एक बार आपने franchisee ले ली तो आपको आप कुछ नहीं करना ऐसा नहीं है अगर आप franchisee लेते हैं तो डाग विभाग द्वारा साल में दो बार इसका review लिया जाएगा इसमें से पहला review franchisee खुलने के 6 महीने के बाद होगा और दूसरा अगले 6 महीने में पूरा किया जाएगा फाइनल review में अगर franchisee का कारे सही पाया जाएगा तो उस franchisee की अवधी को बढ़ा दिया जाएगा आपक्लिट franchisee के तहट आपकी कमाई कमिशन पर आधारित होगी यानि जो सामान आप सेल करेंगे उस सामान को बेचने पर निर्धारित की गई कमिशन आपको दी जाएगी और ये कमिशन ही आपकी income होगी फ्रेंचाइजी के तहट मिलने वाली कमिशन पोस्ट विभाग द्वारा उनके समानों के बिखने के बाद जो कमिशन दी जाएगी उसको जड़ा तस्वीरों के सरी आपको समझाने की कोशिश करते हैं पंजुक्रित आर्टिकल की booking पर 3 रुपए Speed Post आर्टिकल की booking पर 5 रुपए कमिशन मिलता है Money Order की booking पर नज़र डालिए आप 100 रुपए से लेकर 200 रुपए मुल्य के Money Order booking पर 3.50 रुपए और 200 रुपए से जादा मुल्य के Money Order की booking पर 5 रुपए कमिशन मिलता है वहीं हर महीने 1000 से जादा रजिस्ट्री या स्पीट पोस्ट आर्टिकल पर 20 प्रतिशत अतिरिक्त कमिशन मिलता है डाक कर टिक्टों, डाक स्टेशनरी और मनी ओर्डर के फॉर्म की बिक्री पर बिक्री राशी का 5 प्रत्रिशत और रिटेल सर्विस पर 40 प्रत्रिशत कमिशन मिलता है अब ये भी जाना बहुत जरूरी है कि इसके तहट आप कौन सा सावान बेच सकते हैं फ्रेंचाइजी लेने में आने वाला खर्च अब फ्रेंचाइजी लेने में एक से दो लाग का खर्च आ सकता है इसके अलावा जिनका सेलेक्शन होगा उनको भी सेक्योरिटी के तौर पर कुछ पैसा जमा कराना होगा निवों के मताबिक पोस्ट विभाग के मिनिमम सेक्योरिटी पॉजिट की राशी 5000 रुपे निर्धारित है भारतिय डाग विभाग के लिए कौन कर सकता है आवेदन अब बात आती है कि इस फ्रेंचाइजी को ले कौन सकता है यानि किसका क्राइटीरिया क्या है तो अगर हम उम्र की बात करें तो उम्र के लिहाज से आपकी मिनिममम आयू जो है उम्र जो है अठारा साल होनी चाहिए और मैकसिमम आप जितने भी साल के हूँ चलेगा दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है दूसरा क्राइचीरिया ये है कि आप आठवी पास होने चाहिए कोई भी व्यक्ति इस तरह के फ्रेंचाइजी लेने के लिए आवेदन करने के लिए युग्य है यानि अगर कोई व्यक्ति किसी तरह का व्यवसाय करता है तो भी वो फ्रेंचाइजी लेने के लिए युग्य है हाला कि ये फ्रेंचाइजी शेहरी ग्रामीन और नए आगामी शेहरी टाउंशिप में दी जाएगी कोई भी संगठन जैसे की कॉलेज, पॉलिटेक्निकल, विश्विदाले, प्रोफेशनल कॉलेज भी पोस्ट ओफिस की फ्रेंचाइजी लेने के लिए अप्लाय कर सकता है लेकिन यदि आपके परिवार का कोई सदस से आपके इलाके के डाक विभाग की डिविजन में कारे करता है तो आप उस एरिया की फ्रेंचाइजी लेने के लिए अप्लाय नहीं कर सकते अगर कोई individual इस franchise के लिए आवेधन करता है तो उस व्यक्ति के साथ franchise लेने से जुड़ा समझोता किया जाएगा वहीं अगर किसी संगठन द्वारा franchise लेने के लिए आवेधन किया जाता है तो उस संगठन के प्रमुक के साथ इस समझोता किया जाएगा डाग विभाग के लिए आवेधन कैसे करें फ्रेंचाइजी लेने के लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा और ये फॉर्म आपको post office की official website पर मिल जाएगा वेबसाइट का लिंक आपको description box में भी दिया गया है लेकिन अगर किसी वज़ा से आप form डाउनलोड नहीं कर सकते तो postal division office जाकर फ्रेंचाइजी से जुड़ा हुआ फॉर्म आप ले सकते हैं इस फॉर्म में आवेधन करने वाले व्यक्ति का नाम राश्ट्विता जिस थान पर वो फ्रेंचाइजी का कारे करना चाहता है उसके घर का पता जानकारी आधी बढ़नी होगी सभी जानकारियां भरने के बाद आपको ये फॉर्म उस एरिया के post-divisional office के डाक विभाग के superintendent के पास जमा करवारा होगा जिस एरिया में आप अपनी फ्रेंचाइजी खोलना चाहते हैं फॉर्म के साथ आपको कुछ documents की भी ज़रूर है पड़ेगी जैसे आपका जन्मतिति का प्रमान पत्र, birth certificate, pancard, घर के पते से जुड़े कुछ documents इसलिए आप अपने फॉर्म से पहले इन सभी documents की photocopy करवालें साथ ही ये documents आपको form के साथ लगाने होंगे किस तरह से होगा चयर? जिस एरिया के आप फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं उस एरिया के कुछ अधिकारी ही आपका selection करेंगे कैसे? देखिए एरिया के समंद्र Divisional Head को ASP, SDI द्वारा एक report सौंपी जाएगी और उस report के आधार पर Divisional Head उस व्यक्ति का selection करेगा जो व्यक्ति फ्रेंचाइजी लेने के लिए काबिल होगा नोटिफिकेशन के मताबिक ASP, SDI द्वारा पोस्ट ओफिस के Divisional Head को ये report आप्लिकेशन में भरी जानकारी के आधार पर दी जाएगी व्यक्ति को Memorandum of Agreement पर sign करना होगा, Memorandum of Agreement में उस व्यक्ति के अलावा दो गवाहों द्वारा भी sign किये जाएगे इसलिए आप Memorandum of Agreement पर sign करने से पहले अच्छे से पढ़ ले, Agreement पर sign करने के बाद आपको franchise मिल जाएगी उन में से उन लोगों को ही performance दिया जाएगा जो की dark pension भूगी होंगे आवेदन करने वाले वक्तियों में से जिनको computer का अच्छा ज्यान होगा, जो computer से विधाये प्रदान करने में सक्षम होंगे उनको भी franchisee देने में preference दी जाएगी franchisee से जुरी training franchisee लेने वाले को इससे जुरी तमाम बातों को बताया जाएगा जानतारी दी जाएगी यानि कि एक training दी जाएगी उस training के बाद ही वो व्यक्ति official तोर पर उस franchisee को संभालेगा अब ये training किस तरह की होगी, कब होगी, कहां होगी, ये आप देखिए अगर ये training किसी और शेहर में दी जाती है, तो इस training के लिए उस शेहर में जाने और रहने का खर्चा post office की ओर से नहीं दिया जाएगा franchisee से जुडी सारी training शेत्र के subdivisional inspector द्वारा दी जाएगी और training देते समय अगर किसी व्यक्ति का प्रदर्शन सही नहीं पाया जाएगा तो उसकी दी गई franchisee का अनुबंद खत्मकर दिया जाएगा यानि जो भी व्यक्ति ये training लेने जाएंगे, उन्हें training लेते समय अपनी performance अच्छी रखनी होगी training के दौरान franchisee शिरू करने वाले व्यक्तियों को बताया जाएगा कि किस तरह से post office में कारे किया जाता है उतपादों, सेवाओं, basic procedure और परिसर की देखबाद किस तरह से की जाती है ये training पास करने के बाद franchisee अपनी franchisee शिरू कर सकेंगे इन सब के अलावा जिन भी लोगों द्वारा franchisee शिरू की जाएगी उनके outlet पर जाकर समय समय पर postal department के inspector द्वारा monitoring की जाएगी और देखा जाएगा कि उनके outlet पर सही तरह से काम हो रहा है या नहीं इसलिए जिन भी लोगों को post office की franchisee दी जाएगी उन लोगों को सही से काम करना जरूरी है क्योंकि अगर monitoring के दौरान inspector द्वारा पाया जाता है कि आपकी outlet में सही तरह से काम नहीं हो रहा है तो आपके खिलाफ action लिया जाएगा inspector द्वारा ये monitoring हर मेहीने की जाएगी और कुछ समय बाद postal department द्वारा अब रहती है दूसरी franchise की बाद तो इतना excited मत हुए थोड़ा सा सही हम रखिए क्योंकि इसकी बात हम करेंगे दूसरे वीडियो में तो दूसरे वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए मुझे दीजी जाजत और हाँ अब अपने डर को खत्म कर दीजिए कि कितना पैसा लगेगा नुकसान होगा के मुनाफ़ा क्योंकि किसी भी बिजनस को शुरू करने के लिए रिस्क लेना पड़ता है हाँ मैं ये जरूर जानती हूँ कि रिस्क लेने से हर कोई घबराता है लेकिन daring जिसको कहते हैं कि आपको हिम्मत करनी पड़ती है तभी आपके कहीं अपना हाथ हाजमा सकते हैं तो आप ये तो नहीं कहूंगी कि आज ही कोई फैसला लेजिए लेकिन हाँ हमारे वीडियो आपको समय समय पर ये जानकारी देते रहेंगे कि किस तरह का business, किस तरह का loan और किस तरह का व्यवसाय किस दौर में शुरू आप कर सकते हैं तब तक के लिए इजाज़त नमस्कार ओकी क्रेडिट भरोसा व्यापार का